आज डाइबेटीस के लिएके जो सेशन हुआ है वो बहुत ही बढ़िया था उसमें सबसे अच्छा मुझे यह लगाए कि जो माँ हमें दिन की शडूल बना दी थी खाने का वो टाइम पे वो सबसे बेश था लेकिन हमें एक माँ बनने के बाद वो हमारा रूटिंग खाने का चेंज हो गया है तो उससे भी हमें डाइबेटीस हो सकती है और वो हमारा क्वेशन मार्ग था कि हमेशा डाइबेटीस होती है वो शुगर से ही होती है तो ऐसा नहीं है कि खाने का भरा हमारा जो दिन का शेडूल है वो टाइम से ना खाने से और ना पानी पीने से भी हमें हो सकती है और उसके लिए हमें जो डॉक्र मैडम ने आज उपाई बताए एक नोनी जूस बोलाए टॉक्सिमोनिया की दवाई बोलाए उसमें मैगनेटिक बेल्ट बोलाए और वाटर चार्ज बोलाए ये हम अगर लेगे तो हमें डाइबिटीज ने होगी और वो हमें कम से कम देड साल तलक हमें कंटीनू लेला है और ये हम कोशिश करेंगे कि हम खुद भी करें और दूसरे को भी बताने क्या कोशिश करूंगे थेंक्यू मडम थेंक्यू और इतना जो डीप में जो नॉलेज है वो दुनिया को कोई डॉक्टर ने दे सकता अभी तलक के मेरे नॉलेज में जो आपने आज बताये उसकी लिए आपको सलूटे